नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। मध्य प्रदेश में केंद्रीय मंत्री jyotiraditya scindia को गुना लोकसभा सीट से उतारा गया है। बीजेपी की तरफ से एक सौ पचानवे उम्मीदवारों की लिस्ट जब से जारी की गई है तब से नजरें टिकी हुई हैं कांग्रेस की लिस्ट पर। आखिरकार कांग्रेस पार्टी किन किन दिग्गज नेताओं को मैदान में उतारेगी, ये सभी जानना चाहते हैं। और इसी बीच यहां पर देखा जा रहा है कि कई ऐसे दिग्गज नेता हैं जिनके नाम उभर कर सामने आ रहे हैं। अब मध्य प्रदेश की सियासत में गुना लोकसभा सीट को लेकर कांग्रेस की तरफ से arun yadav का नाम सामने आ रहा है। दावे ये किए जा रहे हैं कि अब गुना सीट जहां पर सिंधिया का जो कब्जा रहा है एक वक्त, जो उनका गढ़ माना जाता है, उसमें यहां पर सेंधमारी करने के लिए arun yadav को उतारा जा सकता है यादव वोटर्स को साधने के लिए। जानकारी दे दें कि दो हज़ार उन्नीस में जब लोकसभा चुनाव हुए थे, सिंधिया कांग्रेस की तरफ से उम्मीदवार रहे, लेकिन केपी यादव को बीजेपी ने उम्मीदवार बनाया था और केपी यादव 6 लाख से अधिक का वोट बैंक अपने नाम करते हुए नजर आए थे। तो वहीं सिंधिया तकरीबन 4 लाख से अधिक वोट हासिल करते हुए देखे गए थे। लेकिन देखा गया कि सिंधिया ने हार का सामना किया और केपी यादव वोट बैंक को साधने में कामयाब रहे। लेकिन इस बार बीजेपी ने एक अलग ही खेल खेला है, केपी यादव को हटाकर सिंधिया पर दाव लगा दिया है और अब यही कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं arun yadav को कांग्रेस आगे कर सकती है। सवाल यहां पर लेना चाहेंगे हमारे सहयोगी अमन जी से, किस तरह से वह देख रहे हैं कि अगर arun yadav मध्य प्रदेश की गुना सीट से उतारे जा सकते हैं, जहां से सिंधिया कांग्रेस में रहे तब उतरे, बीजेपी में आ गए तब भी वहीं से उतर रहे हैं, तो एक बड़ी चुनौती वाकई में है। लेकिन क्या राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे की ये चुनौती रंग ला पाएगी? क्योंकि यादव वोटर्स को साधने के लिए arun yadav को अब आगे किया जा सकता है, ये नाम लगातार यहाँ पर सुर्खियों में बन चुका है। क्या वाकई में अब सिंधिया को ये हरा पाएंगे? अगर हरा देते हैं तो वाकई में गुना सीट जो है वो कांग्रेस की तरफ चली जाएगी। लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि दिग्विजय सिंह के हाथों में ये कमान है और दिग्विजय सिंह चाहेंगे तभी arun yadav यहां से उतरते हुए नजर आएंगे।
देखिए, जाहिर सी बात है, arun yadav बड़ा चेहरा है कांग्रेस पार्टी की तरफ से, अध्यक्ष भी रह चुके हैं मध्य प्रदेश के, तो ऐसे में अगर उनको उतारा जाता है गुना सीट से सिंधिया के खिलाफ तो ये एक दो चीज़ें इसमें होती हुई नजर आएंगी। एक तो एक अनुभवी चेहरा कहीं ना कहीं सिंधिया के खिलाफ उतरता हुआ नजर आएगा। दूसरी बात यह है कि जो यादव वोट बैंक है और जिस तरह से ओबीसी का कार्ड लगातार जो बीजेपी खेल रही है उसकी कार्ड कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी यहाँ पर ढूंढती हुई नजर आएगी। इसीलिए लगातार यहाँ पर arun yadav का जिक्र हो रहा है, उनके बारे में चर्चा हो रही है कि गुना की जो सीट है वहाँ पर arun yadav चुनाव लड़ते हुए नजर आएंगे। अगर वो चुनाव लड़ते हैं तो यहाँ पर आ, कह सकते हैं कि बड़ा इम्पैक्ट क्रिएट होता हुआ दिखाई पड़ेगा। और साथ में केपी यादव का जिक्र भी लगातार इसलिए भी हो रहा है कि जिस तरह से बीजेपी ने उनका टिकट काटा है तो क्या कांग्रेस पार्टी उनको अपने खेमे में मिला पाएगी, क्योंकि वो भी कांग्रेस से रह चुके हैं। तो कई तरह की अभी खबरें निकल के सामने आई, लेकिन arun yadav का नाम निकल कर सामने आना ये बताता है कि जो कांग्रेस पार्टी है किसी भी तरह से गुना की सीट को हल्के में लेने के मूड में नहीं है। और यहाँ पर सिंधिया के खिलाफ पूरी तरह से कह सकते हैं मजबूती के साथ वो चुनाव लड़ना चाहते हैं, इसीलिए कई नामों को लेकर चर्चा वहां पर हो रही है। अब इसमें देखना ये होगा कि क्या जो केपी यादव है उनका नाम आएगा या फिर arun yadav का नाम यहाँ पर फाइनल होता हुआ दिखाई पड़ेगा।
अब यही देखना होगा कि आखिरकार गुना सीट से किसे उतारा जाएगा। केपी यादव का नाम इस वजह से सामने आ रहा है क्योंकि अब कांग्रेस लगातार केपी यादव पर डोरे डालती हुई नजर आ रही है। दिग्विजय सिंह से बातचीत हुई हाल ही में और दूसरी ही तरफ जीतू पटवारी भी लगातार यहां पर केपी यादव को लेकर बोलते हुए नजर आए और यदि केपी यादव एक बार फिर से कांग्रेस में जाते हैं तो कहीं ना कहीं कांग्रेस उन पर एक बड़ा दाव लगा सकती है। सिंधिया के ऑपोजिट यहाँ पर केपी यादव को उतारा जा सकता है। देखना होगा कि आखिरकार सिंधिया के गढ़ में सेंधमारी करने में arun yadav क्या वाकई में कामयाब हो पाएंगे या फिर नहीं। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।